देखिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ सेम का अचार। सेम यानी कि रनर बीन जो है उसका आज हम अचार बनाने जा रहे हैं। आप सबने इसकी सब्ज़ी तो खाई होगी और जो ये सीज़न है अब जाड़े का, इसमें ये खूब होता है और ये प्रोटीन से बहुत भरपूर होता है। तो अगर आप सब्ज़ी तो रोज़ नहीं बन पाती है तो कम से कम अचार जो है हम लोग कुछ दिन बना के रख सकते हैं और उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, सेम की फली है। सबसे पहले इसको हमने धुल लिया है, ठीक है। अभी ये कच्चा है, फिर इसको हम साइड से इसके रेशे निकाल लेते हैं। अगर हम रेशे नहीं निकालेंगे तो ये मुँह में फंसता है, ठीक है। और सेम जो है वो प्रोटीन के साथ साथ पेट को भी बहुत मतलब कि पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि ये बहुत इसका ये जो स्किन है बहुत हार्ड होती है ना तो पेट साफ़ करने में ये काम आती है। अब ये देखिए, इसके बाद इस तरह से आप सभी सेम का जो है रेशा निकाल लीजिए, फिर पानी को गर्म करते हैं और गर्म पानी में इसको डालते हैं। आप इसके तीन पीस या दो पीस जैसा चाहें काट लीजिए इस तरह से, ठीक है। और काटने के बाद पानी को उबाल लीजिए और उबालने के बाद इनको दस मिनट के लिए डाल दीजिए। जब दस मिनट, पंद्रह मिनट हो जाए मतलब ये हाफ़ बॉयल हो जाए, आपको ऐसा देखना है, पूरी तरह से आपको गलाना नहीं है, तब जा कर के आप इनको निथार लीजिए और धूप में लगभग आधे घंटे के लिए रख दीजिए, जिससे कि इसका मॉइस्चर जो है वो कुछ कम हो जाए, ठीक है। तो इस तरह से ये देखिए मैंने एक बैच बना के रखा है। ये देखिए बॉयल्ड मेरी सेम है और ये देखिए दबाने पे देख रहे हैं ना, ये जो है नम हो गई है। तो ये बिल्कुल अब रेडी है अचार बनाने के लिए। अब इसमें और कौन-कौन सी सामग्री चाहिए, देखिए हम इसमें यूज़ करते हैं ये सॉल्ट है, है ना, जो हम नॉर्मल नमक खाते हैं वो है। ये मसाला आप देख रहे हैं जैसे मेरी मम्मी ने प्रिपेयर करके रखा हुआ, पिछले बार भी मैंने बताया था आपको। तो इसमें धनिया, जीरा और मंगरेल को तवे पे हल्का सा मम्मी ने रोस्ट किया और रोस्ट करने के बाद उसको पीस लिया है सिलबट्टे पे, ठीक है। ये हमने परमानेंट बना के रखा हुआ है। इसमें एक चीज़ और पड़ती है, ये है राई। ये राई भी मम्मी ने पीस करके इसका पाउडर बनाया है। आंवले में मैंने राई नहीं डाली थी क्योंकि आंवला बहुत खट्टा होता है। राई का यूज़ करते हैं हम खट्टेपन के लिए। तो सेम चूँकि खट्टी नहीं होती है तो इसलिए हम राई का प्रयोग करेंगे यहाँ खट्टापन लाने के लिए। ये देखिए मस्टर्ड ऑयल है यानी सरसों का तेल, और ये लाल मिर्च है, ये भी घर की ही पिसी हुई है। ये भी देखिए मम्मी ने पीस के सिलबट्टे में रखा है। तो सब कुछ इतने कम इंग्रेडिएंट से हम सेम का अचार तैयार करेंगे। अब देखिए ये हमने यहाँ पर सेम ऑलरेडी रखी हुई है बॉयल्ड, इसमें हमने ये अपना घर का बना हुआ मसाला डाला, ठीक है। और बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें, तो बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डालना है। और इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार फिर डालिए नमक, ठीक है, जितना आप नमक खाते हैं।
कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालिएगा। फिर इसमें हम डालते हैं राई। राई क्योंकि खट्टेपन के लिए होती है तो बहुत ज़्यादा राई भी नहीं डालनी है। आप जब इसको डाल के धूप में रख देंगे कुछ दिनों के लिए तो अपने आप उसमें वो मिक्स होकर के इसका स्वाद आ जाएगा और खट्टापन बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। मिर्च भी आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालिएगा जितना आप खाते हैं। मैं यहाँ ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, बस मैंने तो एक टेबल स्पून पूरी नहीं डाली है, आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। अब इसमें हम मिलाते हैं थोड़ा सा सरसों का तेल। ये गरम तेल नहीं है, ठंडा तेल है, नॉर्मल तेल है, गरम नहीं किया है। ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से हाथों से मिलाएँगे। हाथ से मिलाएँगे तो बहुत ही बढ़िया ये मिल जाता है, ठीक है। इसको हम मिला रहे हैं। सीजनल जो भी चीज़ें हैं, नेचर हमें इसलिए देता है कि जैसे मान लीजिए जाड़े का सीज़न है तो इस समय जो भी फल सब्जी हो वो हमें खाना चाहिए। जिस सीज़न में जो चीज़ हो हमें वो चीज़ें ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि वो इसीलिए नेचर देता है क्योंकि वो हमारे लिए उपयोगी होता है। तो इसीलिए आपको प्रोटीन डाइट अगर पूरी लेनी है अच्छे से तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसकी सब्ज़ी बनाइए और इसका अचार जो हम बना रहे हैं वो बहुत टेस्टी है। देखिए ये हो गया। इसमें बहुत मसालों की ज़रूरत नहीं होती है सीजनल में, क्योंकि कुछ ही दिन में आप यूज़ करके इसको ख़त्म कर देते हैं। अब इसको हम देखिए बॉटल है, साफ़ है, धुली हुई है, अब इसमें हम डाल दे रहे हैं, ठीक है। ये क्योंकि बॉयल्ड है तो इंस्टेंट है, आप इसको तुरंत भी खा सकते हैं। इंस्टेंट अचार है, तुरंत भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको दो तीन दिन रख देंगे धूप में तो ये जब इसमें सारे मसाले अच्छे से मिल जाएँगे तो उनका स्वाद बहुत अच्छा आएगा और तुरंत खाएँगे तो राई का स्वाद तुरंत नहीं आएगा। ये जो है राई का स्वाद इसमें वो कुछ दिन के बाद ही आएगा। आप चाहें तो थोड़ा बहुत, अगर चाहें तो तेल इसमें और डाल दीजिए, वैसे बहुत तेल डालने की आवश्यकता नहीं होती है। तो देखिए झटपट ये अचार बन गया सेम का। तो इस तरह से मैं अपनी आगे की कड़ियाँ लाती रहूँगी और भी अचार की, जो भी सीजनल इस समय सब्जियाँ या फ्रूट्स हैं। तो ये देखिए सेम का अचार बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम धूप में रख रहे हैं और हम तीन चार दिन के बाद इसका प्रयोग करेंगे। तो आप भी एक बार बना के ट्राई करिए और फिर बताइएगा कि कैसा बना हुआ है और आपको कैसा इसका टेस्ट लगा। Thank you.